So hello guys, welcome to Govt.prepdesk. आज की जो अपडेट हमारी होने वाली है Oil India Limited की तरफ से, जो कि हमारी एक महारत्न पीएसयू सरकारी कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ये पार्ट है। ये यहाँ पे मल्टीपल पोस्ट के लिए हायरिंग कर रहे हैं। जिन लोगों ने अपनी 10th पास कंप्लीट कर रखी है, ITI कंप्लीट कर रखी है, डिप्लोमा कंप्लीट कर रखा है, अपनी ट्वेल्थ कंप्लीट कर रखी है, ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है इनके दिए हुए फील्ड्स में, तो आप यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी ये लोग बहुत ही अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पे छब्बीस हज़ार छः सौ से लेकर आपकी सैलरी नब्बे हज़ार तक रह सकती है। और इसके अलावा यहाँ पे all over India candidate job को अप्लाई कर सकते हैं। सभी कैंडिडेट्स के लिए ये जॉब बिल्कुल परफेक्ट होने वाली है। और आपको यहाँ पे पोस्ट बहुत सारी देखने को मिल जाएंगी, जिससे क्या फायदा होगा, जिससे यहाँ पे तरह तरह के कैंडिडेट यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे वैकेंसीज का नंबर भी बहुत ज़्यादा अच्छा रखा गया है। सो इन सारी चीज़ों को हम वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे कि कैसे आप इनकी Jobs को ले सकते हो, कैसे आप यहाँ पे इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, फॉर्म कैसे अप्लाई होगा, उसका स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल मैं इसी वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। सो आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और इसके साथ आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो वेलकम बैक की ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट चलते हैं इसके नोटिफिकेशन के ऊपर। जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो आप Oil India Limited की तरफ से जॉब नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है। महारत्न पीएसयू सरकारी कंपनी है। सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे उन्होंने पोस्ट कोड दिया हुआ है, किसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए वो दिया हुआ है, और उसी के बाद यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज दी हुई है। इसके अलावा जिन लोगों ने प्रीवियस ईयर में यहाँ पे अपनी अप्रेंटिसशिप यहाँ पे फिनिश कर रखी थी वो भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो लोग अभी अपीयर कर रहे हैं, मतलब उनकी अप्रेंटिसशिप अभी फिनिश नहीं हुई है और सेम पोस्ट के ऊपर अगर आप इसमें वैकेंसीज निकली हुई है तो वो यहाँ पे अपनी पोस्ट को रिटेन कर सकते हैं, मतलब साथ ही साथ ही काम करते हुए अपनी पोस्ट को यहाँ पे फुल सिक्योर कर सकते हैं, as a full time employ यहाँ पे हायर हो सकते हैं Oil India Limited में। इसके अलावा हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे जिन लोगों ने अपनी टेंथ का पास कंप्लीट कर रखी है, प्लस उनके पास मैकेनिकल डीजल का यहाँ पे ट्रेड सर्टिफिकेट है, वो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। एट्टी नाइन वैकेंसी यहाँ पे इसके लिए निकाली गई है। इसके अलावा जिन लोगों ने अपना फिटर के अंदर यहाँ पे अपना ITI और टेंथ कंप्लीट कर रखा है वो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। एक सौ अट्ठासी वैकेंसी इन टोटल यहाँ पे निकाली गई है। इसके अलावा वेल्डर हमारे यहाँ पे एक ट्रेड होने वाला है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक यहाँ पे रहने वाला है, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स और यहाँ पे मोटर व्हीकल, सर्वेयर ट्रेड और यहाँ पे आपका प्लम्बर, रेफ्रिजरेशन, वायरमैन, इन सभी पोस्ट पे अगर आपने अपनी 10th पास या ITI कंप्लीट कर रखी है आप इसको अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे जिन्होंने अपनी 12th पास कंप्लीट कर रखी है वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। ओटी टेक्नोलॉजी में आपके पास यहाँ पे डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए और इसके अलावा यहाँ पे आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तो आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। सेम यहाँ पे आगे दिया हुआ है, अगर आपने इमरजेंसी में फर्स्ट एड में अपना डिप्लोमा कंप्लीट कर रखा है, आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है, तो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। मेजरली आप देख सकते हैं यहाँ पे जो 12th पास वाली जो यहाँ पे ब्रांचेस है उनमें एक्सपीरियंस मांगा गया, तो ज़्यादातर कैंडिडेट उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। बट जो हमारी टेंथ प्लस ITI वाली जो पोस्ट है उनके लिए यहाँ पे सभी टाइप के एलिजिबल होंगे, क्योंकि वहाँ पे उन पर कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। आगे बढ़ते बात करते हैं जिन लोगों ने अपनी बीएससी कंप्लीट कर रखी है इन जियोलॉजी, जियो इन्फॉर्मेटिक्स, या उन्होंने अपनी बीए कंप्लीट कर रखी है जियोग्राफी में, तो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे उनके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। सेम अगर किसी ने अपनी बीएससी कंप्लीट कर रखी है विद फिजिक्स, केमिस्ट्री, जियोलॉजी, तो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकता है, लेकिन यहाँ पे उसके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो इस तरीके से जो अदर पोस्ट है उनके लिए यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, बट जो हमारी पहले वाली पोस्ट थी उनके लिए यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। इसके अलावा देख सकते हैं उन्होंने अपना वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से रखा है। यहाँ पे सारे पोस्ट कोड को मेंशन किया हुआ है और यहाँ पे unreserved, S C, S T, O B C, E W S, इन सभी कैटेगरी में यहाँ पे डिवाइड किया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। अब देख सकते हैं यहाँ पे आपकी मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे कितनी हो सकती है।
जो यहाँ पे हमारी मैक्सिमम एज लिमिट है वो यहाँ पे जनरल कैंडिडेट्स के लिए थर्टी रखी गई है और हमारे एस सी कैंडिडेट के लिए थर्टी फाइव रखी गई है और हमारे जो ओबीसी कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पे thirty three maximum age limit यहाँ पे रखी गई है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस की। तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस मेजर एक स्टेज के ऊपर डिपेंड है, जिसमें आपका एक एग्जाम होगा, सीबीटी बेस्ड आपका एग्जाम रहेगा, जिसको यहाँ पे तीन सेक्शन में डिवाइड किया हुआ है। ये एग्जाम आपका तीन सेक्शन में होगा। फर्स्ट में आपका English language, general knowledge, general awareness, इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसका वेटेज यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट रखा गया है। दूसरा सेक्शन में आपका reasoning, arithmetic, numerical and mental ability, इस सब्जेक्ट में आपसे पूछे जाएंगे क्वेश्चन, जिसकी वेटेज यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट रखी गई है। इसके अलावा जो आपका थर्ड सेक्शन होगा उसमें आपकी डोमेन नॉलेज पूछी जाएगी, मतलब जो यहाँ पे आपने अपनी क्वालिफिकेशन फिल करी है उसके रिगार्डिंग आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसकी वेटेज यहाँ पे सिक्सटी परसेंट होनी चाहिए, टोटल मिला के हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हो जाता है। और इस एग्जाम की जो आपकी ड्यूरेशन होने वाली है वो टू आवर्स होने वाली है। बाकी आपका सारा सिलेक्शन इसी एग्जाम के ऊपर डिपेंड रहेगा कि आप आगे यहाँ पे सेलेक्ट होगे या नहीं होगे, सब इसी एग्जाम के ऊपर डिपेंड रहेगा। इसके अलावा बात करते हैं इसका एग्जाम को फिनिश होने के बाद आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और यहाँ पे आपका मेडिकल टेस्ट होगा। मेडिकल टेस्ट आपका यहाँ पे इसलिए करवाया जाएगा क्योंकि आप यहाँ पे oilindia के वर्क एनवायरनमेंट में आप सर्वाइव कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, इसलिए आपका यहाँ पे मेडिकल टेस्ट करवाया जा रहा है। अब बात कर लेते हैं इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है और इसकी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। सो इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं तीस दिसंबर दो हज़ार तेईस से और इसके फॉर्म की जो लास्ट डेट होने वाली है वो तीस जनवरी दो हज़ार तेईस होने वाली है। सो मेक श्योर आप उससे पहले इसके फॉर्म को अप्लाई कर लें। अब जैसे आप इस नोटिफिकेशन को ओपन करोगे, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अब वहाँ पर जाके जैसे आप इसके लास्ट पेज पर जाओगे आपको सारी एक एक चीज़ें यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन कर रखी है कि आप किस किस तरीके से इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, कि पहले आपको कहाँ पर क्लिक करना है, कहाँ पर जाके आपको रजिस्टर करना है, रजिस्टर करने के बाद आपको क्या चीज़ें फिल करनी है, फिर आगे आपको क्या चीज़ें प्रोसीड करनी है, वो सारी चीज़ें इन्होंने step by step with screenshot सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर रखी हैं। सो आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इसके फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। और जब आप इसके फॉर्म को अप्लाई करोगे तो अपनी लोकेशन सेलेक्ट कर लेना, प्लस आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर लो वो पोस्ट कोड सेलेक्ट कर लेना। सो आपको यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। सो ये सारी चीज़ें देखने के बाद आपको यहाँ पे कोई ज़्यादा खास प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर फिर भी आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपके सारे डाउट्स को तभी के तभी यहाँ पे रिजॉल्व करूँगा। और अगर आपको आप इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई डाउट आ रहा हो, कुछ चीज़ आपको समझ ना आई हो, तो भी आप मुझे यहाँ पे कमेंट करके बता सकते हैं। एंड गाइस मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सरकारी जॉब अपडेट के साथ। तब तक गुड बाय, टेक केयर।